सर्दियों का बहुत ही मज़ेदार तीखा चटपटा अचार जो बिना धूप के होगा मिनटों में तैयार। आज के इस वीडियो में आपको बताऊँगी वो ज़बरदस्त टेस्टी अचार मसाला जिससे कि आप किसी भी तरह का अचार मिनटों में बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है, अभी बनाइए और अभी खाइए। तो सर्दियों में बहुत ही मन करता है जैसे कि हरी सब्जियों के साथ खाने का हरी मिर्च का अचार। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं हरी मिर्च, एक पाव हरी मिर्च और जिन्हें मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और इन्हें कॉटन के कपड़े से मैंने पहुँच लिया है। इनमें पानी नहीं होना चाहिए और यहाँ पर मैं डंठल निकाल लूँगी और इन्हें कट कर लूँगी। और इधर मैंने लिए कढ़ाई और कढ़ाई में हम डालेंगे मसाले। तो यहाँ पर मैंने लिए अजवाइन, एक कटोरी अजवाइन छोटी वाली और जितनी अजवाइन ली है उतनी मैंने लिए यहाँ पर सौंफ। तो अब मैंने इसमें डाल दिया सौंफ और इसे हमें सिंपल रोस्ट करना है। और यहाँ पर मैंने लिया सूखा धनिया। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी से कम सूखा धनिया लिया है और अब मैंने लिया मेथी। मेथी पाउडर आपको आधा रखना है तो मैंने यहाँ पर छोटी बाउल आधा कटोरी मेथी दाना लिया है और इन्हें हम सिंपल रोस्ट कर कर लेंगे, जिससे कि इनमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। इनमें एसेंशियल ऑयल होते हैं जो कि एक्टिवेट होते हैं, जिसकी वजह से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। और लास्ट में हमें क्या करना है, लास्ट में इसमें हम डालेंगे सरसों, क्योंकि सरसों पतली होती है और बहुत ही जल्दी भुन जाती है इस वजह से। तो हमें जब लास्ट में इसमें सरसों डाल के और गैस ऑफ़ कर देनी है तो यहाँ पर मैंने गैस ऑफ़ कर दी है और सारे मसाले यहाँ पर भुन चुके हैं, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इन्हें ठंडा होने के लिए पाँच मिनट रख देंगे और उसके बाद हम इन्हें पीस लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर सारे मसाले भुन चुके हैं और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इनमें। अब हम इन्हें पीस लेंगे। अब हम इसे जार में डालकर पीस लेते हैं। और आप इस तरीके से बनाओगे तो ये मसाला आप किसी में भी यूज़ कर सकते हो। आप मोटी हरी मिर्च का अचार बनाओगे, उसमें भी ये मसाला यूज़ कर सकते हो और बहुत ही अच्छा बनता है। ये मसाला आप बनाकर भी रख सकते हो। कभी भी आपको जैसे कि मिर्च ख़त्म हो जाए तो तुरंत आप इसे बना सकते हो। यहाँ हमें मसाले को पीसना होगा दरदरा, यानी कि मोटा मोटा बिल्कुल फाइन मसाला नहीं बनाना, क्योंकि जो ये अचार है ना, इसमें थोड़ा दरदरा और मोटा मोटा सा मसाला होता है, उसका ही टेस्ट आता है। तो हमें इसे थोड़ा रुक रुक कर पीसना है। तो यहाँ पर मसाला पिस चुका है, आप देख सकते हो। और यहाँ पर मैंने लिया मस्टर्ड ऑयल, जो कि सरसों का तेल होता है। तो यहाँ पर मैंने मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है। और अब मैं इसमें डालूँगी मसाला। तो यहाँ पर बेहतरीन अचार का मसाला बनकर हो गया है तैयार। और इसे आप बाद में भी यूज़ कर सकते हो। इधर मैं डालूँगी हींग। तो यहाँ पर मैंने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है, आप देख सकते हो। तो इधर मैंने तेज गैस पे इसे गर्म कर लिया है। अब मैंने इसमें डाल दिए हींग और अब मैं गैस को बंद कर दूँगी। तो यहाँ पर मैंने गैस ऑफ़ कर दी है। अब मैं इसमें डालूँगी हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर मैंने हींग डाल दी है। अब मैं इसमें हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ी चम्मच हल्दी पाउडर ले लिए, जो कि इसमें डाल दिया और इस, इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हमें क्या करना है, अब जो हमने मसाला पीसा था वो हमें इसमें मिक्स कर देना है। और आपको इस बात का ध्यान रखना है, जब हम इसमें मसाला डालें तो गैस ऑफ़ कर देना। तो यहाँ पर मैंने गैस ऑफ़ कर दी थी पहले ही, जब तेल गर्म हो चुका था तब भी मैंने गैस ऑफ़ कर दी थी। अब इसे अच्छे से हम मिला लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने मसाले को भी अच्छे से मिला दिया है ऑयल में। अब हमें क्या करना है, जो हमने मिर्च कट करके रखी थी उन्हें इसमें डालना है। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ नमक। तो यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने नमक डाल दिया है। तो इधर मैंने डाला है डेढ़ चम्मच नमक। अब मैंने इसमें नमक डाल दिया है। इसके बाद मैं अब डालूँगी इसमें मिर्ची। और मिर्ची के जो डंठल हैं वो आप निकाल लेना, क्योंकि मिर्ची के डंठल मिर्च को थोड़ा आ, मतलब कि मिर्च फबून जाती है इस वजह से। तो यहाँ पर मैंने मिर्ची के जो भी डंठल है वो निकाल लिए और इन्हें कट कर लिया है। और अब मैंने इन्हें इसमें मिक्स कर दूँगी और ये तुरंत ही बन जाता है, इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता और ना ही आप इसे धूप में सुखाने की ज़रूरत है। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है, जब ये हल हल्का सा ठंडा हो जाए तो इसे किसी जार में या फिर किसी बर्नल में आपको भर देना है। तो यहाँ पर मिर्ची का अचार बनकर हो गया तैयार और बच्चे भी बहुत ही खुश होकर खाते हैं। इसे पराठे के साथ भी खा सकते हो, इसे आप पूरी के साथ भी खा सकते हो और जैसे कि सुबह सुबह आप कोई भी प्लेन पराठे बनाते हो, दही के साथ भी आप इसे खा सकते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। इसमें मसाले की मात्रा ज़्यादा है, जिससे क्या है कि बच्चे खुश होकर खाते हैं। ये तीखा भी लगता है, चटपटा भी और मसालेदार भी लगता है। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। जो पहली बार मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ अमचूर पाउडर। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे, इसमें अमचूर पाउडर डालना है। तो यहाँ पर मैं अमचूर पाउडर डालूँगी लास्ट में और इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। और फिर बाद में हम इसे किसी बर्नल में या किसी कांच के बर्नल में आप इसे भर सकते हो, किसी कंटेनर में भी आप भर सकते हो प्लास्टिक के में। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो आपके पास बर्तन हो वो लोहे का, स्टील का नहीं होना चाहिए, या तो प्लास्टिक का होना चाहिए या फिर कांच का होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने एक कांच का बर्नर लिया है, उसमें मैंने इसे डाल दिया है। आप देख सकते हो यहाँ पर मिर्ची का अचार बनकर हो गया तैयार। और इसी तरीके से आप मोटी हरी मिर्च का अचार भी बना सकते हो अगर आपको मसाला ज़्यादा पसंद नहीं है।